Hello and welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Excel को लेकर के है और एक्सेल में आप कुछ इस तरीके से एंट्री करते होंगे शायद। यहाँ पर देख सकते हैं ये एक्सेल ओपन किया मैंने और जैसे ही एक्सेल ओपन करता हूँ तो मान लीजिए यहाँ पर कुछ एंट्रीज करनी है, लाइक यहाँ पर प्रोडक्ट आईडी देनी है तो ये दे दिया हमने प्रोडक्ट आईडी इस तरीके से, और फिर यहाँ नेम ऑफ प्रोडक्ट देते हैं तो ये नेम ऑफ प्रोडक्ट यहाँ पे कर देंगे तो ये हो गया नेम ऑफ प्रोडक्ट। तो यहाँ प्रोडक्ट के नेम आएंगे और यहाँ पर इसकी प्राइस आएगी तो यहाँ पे प्राइस लिख देते हैं, P R I C E price हो गया। यहाँ पर अगर अब हम प्रोडक्ट आईडी डालेंगे यहाँ पे लाइन से तो यहाँ पे देखिए जैसे मान लीजिए प्रोडक्ट आईडी वन है, ये टू है, ऐसे करके कुछ प्रोडक्ट आईडी हम दे देते हैं और यहाँ से शायद ड्रैग कर देते होंगे आप। और यहाँ पर ये साइज छोटी पड़ रही है तो यहाँ डबल क्लिक करके छोटा बड़ा कर सकते हैं आप, ठीक है। और फिर एक एक करके एंट्री आप करते होंगे इस तरीके से, लाइक सपोज कीजिए कि यहाँ पर आपको देना है प्रोडक्ट का नेम, तो यहाँ पे जैसे आप कीबोर्ड दे देते होंगे, फिर माउस दे देते होंगे, ऐसे करके एंट्री करते होंगे, यही तो करते होंगे। लेकिन एक स्मार्ट एंट्री करने का तरीका बताता हूँ आपको कैसे ये स्मार्ट एंट्री करेंगे और ऑटोमेटेड बना लेंगे एक्सेल को कैसे, आइए देखते हैं। यहाँ पर जितने एरिया में हमें चाहिए ये रिकॉर्ड उतने एरिया को हम बॉर्डर लगा देते हैं, तो यहाँ पे अल्ट एच बी ए कर देंगे तो ये बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा। अब इसे सेलेक्टेड ही रहने देंगे और हम प्रेस करेंगे अल्ट डी ओ, और जैसे ही प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये देख सकते हैं यहाँ पर ये ओपन हो गया है। और ओपन होने के बाद यहाँ पर हमें प्रोडक्ट की आईडी डालनी है, तो यहाँ पे वन डाल दिया हमने। नेम ऑफ प्रोडक्ट डालना है तो यहाँ हमने डाल दिया की कीबोर्ड डाल दिया, तो यहाँ पे इस तरीके से ये लिख दिया हमने कीबोर्ड, ठीक है। फिर यहाँ पर आएंगे नीचे और नीचे इसकी प्राइस डाल देंगे तो दो सौ रुपए कीबोर्ड की प्राइस है। अब यहाँ पर देखिए जैसे ही टैब प्रेस करते हैं तो यहाँ पर न्यू रिकॉर्ड पे आ जाते हैं, तो फिर नया रिकॉर्ड एंटर करेंगे सेकंड वाला। तो देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिक ये एंट्री होती जा रही है। तो यहाँ टू किया हमने, फिर प्रोडक्ट का नेम देंगे तो यहाँ पे M O U S E mouse दे दिया हमने, और यहाँ पर प्राइस डालेंगे तो जो भी आपकी प्राइस है तो एक सौ पचास रुपये प्राइस है तो ये हमने दे दिया और एंटर करेंगे। फिर यहाँ पे तीसरा डालेंगे तो ये थ्री डाल दिया हमने, और नेम ऑफ प्रोडक्ट यहाँ पे क्या डालेंगे तो नेम ऑफ प्रोडक्ट हम यहाँ पे डाल देते हैं like Adobe Photoshop, Adobe Photoshop, तो ये सॉफ्टवेयर का नाम है, तो यहाँ पर ये डाल दिया हमने और इसकी प्राइस है यहाँ पे सात सौ रुपये मान लीजिए, तो ये सात सौ डाल दिया और यहाँ पे फिर एंटर करेंगे तो फिर यहाँ अगला प्रोडक्ट की एंट्री आप कर पाएंगे। तो ये एक एंट्री का तरीका है, ठीक है। अब जैसे ही आप पहले रिकॉर्ड पे जाना चाहते हैं तो यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट, अब यहाँ पे तो फाइंड नेक्स्ट हो गया, प्रीवियस रिकॉर्ड पे जाना चाहते हैं तो ये प्रीवियस रिकॉर्ड आ जाता है, नेक्स्ट रिकॉर्ड पे जाना चाहते हैं नेक्स्ट रिकॉर्ड आ जाता है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। अगर किसी रिकॉर्ड को डिलीट करना है, जैसे मान लीजिए इसी पहले रिकॉर्ड को डिलीट करना है तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं, तो ये पहला रिकॉर्ड डिलीट हो गया। अगर फिर पहले रिकॉर्ड में एंट्री करना चाहते हैं आप, ठीक है, अब पहला तो बन गया, दूसरा तो यहाँ पर एंट्री करना चाहते हैं तो यहाँ पर अगले रिकॉर्ड की एंट्री आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर लिख दिया हमने barcode reader, barcode R E A D E R reader हो गया। और यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पे सॉरी यहाँ पे तो प्रोडक्ट आईडी आएगी, एक मिनट, इसको हटा देते हैं और यहाँ पे हम प्रोडक्ट आईडी ही लिखने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं फोर कर देता हूँ और यहाँ पर कर देते हैं बारकोड रीडर, बारकोड रीडर। तो आप देखेंगे कि कुछ इस तरीके से बड़े आसानी के साथ आप एंट्री कर पा रहे हैं, ठीक है। आप माउस से भी जा सकते हैं, टैब बटन प्रेस करके भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे बारह सौ प्राइस डाल दिया और ये जो है सेव रहता है आपका रिकॉर्ड, ये ऐसा नहीं है कि डिलीट हो जाएगा। देखिए ये यहाँ पे आ चुका है और ऐसा नहीं है कि ये डिलीट हो जाएगा, ठीक है, ये सेव रहेगा। और फिर आप कंट्रोल एस करके यहाँ से सेव कर सकते हैं चाहे तो, ठीक है, जैसे कि आप आमतौर पे करते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे कुछ नाम दे देता हूँ, लाइक प्रोडक्ट नाम दे देता हूँ और इसी नाम से इसे सेव कर देता हूँ। तो ये सेव भी हो गया। तो कैसी लगी ये टेक्निक मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you for watching this video.